आज की मेरी रेसिपी है आलू मटर का पुलाव विथ रायता। कम से कम टाइम में विदाउट कुकर कढ़ाई में एक एक दाना खिला खिला खुशबूदार विंटर स्पेशल आलू मटर की पुलाव। कम से कम टाइम में परफेक्ट रेशियो और सिंपल ट्रिक के साथ ये बनके रेडी हुआ है। एक बार आप बनाओगे बार बार खाने का दिल करेगा। अगर एक बार इसे खाएँगे तो आप बिरयानी खाना भूल जाएँगे। कम से कम टाइम में ये बनके रेडी हुआ है। बिल्कुल खिला खिला सा, एक एक दाना खिला खिला सा इस वीडियो में ये सीक्रेट ट्रिक मैं बताने वाली हूँ। हेलो गाइज़, मैं Anjali, cook and blog with Anjali में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आलू मटर पुलाव बनाने के लिए हम पहले एक बाउल लेंगे। तो हमने बाउल लिया है, इसमें एक बड़ा कप सेट कर लेंगे, जिसे एक कप हमने इसमें राइस लिया है। राइस हमारा बासमती का राइस है, आप कोई और भी राइस यूज़ कर सकते हो। और इसे बहुत अच्छे से हम वॉश करेंगे ताकि इसका जितना स्टार्च हो वो बिल्कुल अच्छे से गिर जाए और हमारी खिली खिली सी राइस बनके तैयार हो। और बिल्कुल अच्छे से इसे वॉश करने के बाद इसे हम वाटर डालेंगे और वाटर डालने के बाद इसे 20 मिनट तक हम फूलने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हम वेजिटेबल्स तैयार करते हैं, हमने प्याज को बिल्कुल अच्छे से कट कर लिया, इसे एक एक दाने खोल लेंगे। खोलने के बाद हम थोड़ा सा अदरक और लहसुन का दरदरा पेस्ट बनाएँगे। तो हम बिल्कुल अच्छे से अदरक और लहसुन को कूट लिए हैं। अब एक कढ़ाई को बैठाएँगे। तो कढ़ाई बैठा दिया हमने, कढ़ाई हमारा गर्म हो गया। इसमें डाल दिए रिफाइंड ऑयल और इसमें एक चम्मच डालेंगे घी, क्योंकि घी का टेस्ट पुलाव में बहुत अच्छा आता है। इसके बाद कुछ इसमें खड़े गरम मसाले डालेंगे, जिसमें हमने तेजपाता लिया है, दालचीनी लिया है और इसमें एक बड़ी इलायची लिया है, लौंग का फूल लिया है और इसमें थोड़ा सा जावित्री लिए है और थोड़ा जीरा लिए है। बिल्कुल अच्छे से हमारे फोड़नी चटक गई। इसमें दो रेड मिर्ची हमने ऐड कर दिया है और प्याज को भी इसमें ऐड कर दिए है। बिल्कुल अच्छे से प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। पूरी तरह से प्याज हमें नहीं भूनना है, सिर्फ़ 60 परसेंट प्याज भूनने के बाद हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें कटा हुआ दो टमाटर ऐड करेंगे। बिल्कुल पतले पतले हमने टमाटर को भी कट कर लिया है और इसमें ऐड कर दिया है। और इसे अच्छे से भूनने के बाद हम अब लिड चढ़ा देंगे और इसे लिड चढ़ाने के बाद दो से चार मिनट तक पकाएँगे। तो दो से चार मिनट हो गया है। देखिए टमाटर हमारा काफी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। सॉफ्ट होने के बाद अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे इसके टेस्ट को डबल करने के लिए। तो हमने इसमें हल्दी पाउडर लिया है। हल्दी पाउडर के बाद अब हम इसमें जीरा पाउडर लेंगे और लेंगे गरम मसाला और थोड़ा सा इसमें लेंगे रेड काश्मीरी मिर्च। आप चाहो तो कोई और भी मसाला यूज़ करना है, कर सकते हैं। और दो कटी हुई ग्रीन मिर्च। बिल्कुल अच्छे से चलाने के बाद इस पे हम वापस से लिड को चढ़ाएँगे और इसे 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम आंच पे मसाले को भूनने के लिए छोड़ देंगे। मसाले हमारा प्रॉपर भुज के हो गया है रेडी। अब इसमें डालने वाले आलू को हम कट करेंगे तो दो मीडियम साइज़ का हमने आलू लिया है। और बिल्कुल अच्छे से बड़े बड़े स्लाइस में कट करेंगे क्योंकि ये हमारा आलू मटर दम पुलाव है तो दम आलू है तो थोड़ी बड़े बड़े स्लाइसेस होने चाहिए। बिल्कुल अच्छे से आलू को वॉश करके मटर और आलू मसाले में ऐड कर देंगे। बिल्कुल अच्छे से कुक करने के बाद अब जो चावल को हमने फूलने के लिए डाला था उसे बिल्कुल अच्छे से छान के निकाल लिया है। एक एक पानी निचोड़ने के बाद वेजिटेबल्स भी हमारे रेडी हो गए। अब हम इसमें वाटर ऐड करेंगे। तो चावल हमारा एक कप है तो वाटर हमने ढाई कप इसमें ऐड किया है क्योंकि कुकर में अगर पकाते तो वाटर डेढ़ कप जाएगा। अब बिल्कुल अच्छे से इसे चलाने के बाद इसमें हम भिगोए हुए चावल को ऐड करेंगे। तो पहले हमने धनिया पत्ता हल्का सा डाल दिया है अच्छे फ्लेवर आने के लिए। अब हम इसमें चावल को ऐड कर दिए हैं और बिल्कुल अच्छे से इसे चलाने के बाद इसके ऊपर हम लिड को लगा देंगे और 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम आंच पे हम इसे कुक होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए लीड हमारा लग गया है और हमारा 15 मिनट हो गए हैं। 15 मिनट के बाद हम वापस लीड को हटाएँ। हमारा 80 परसेंट पुलाव रेडी हो गया है। अब इसे बिल्कुल अच्छे से हम चला लेंगे। इसमें हल्का सा चिपचिपा है तो अभी हमें 20 परसेंट है जो दम पे पकाना है। तो दम के लिए है मेरा सीक्रेट ट्रिक। तो मैंने अपने सीक्रेट ट्रिक में एक कॉटन का कपड़ा लेंगे। तो बिल्कुल अच्छा सा हमने कॉटन का कपड़ा लिया है और इसमें जो हमारा लीड है यानी जो हमारा ढक्कन है इसको बिल्कुल अच्छे से हम कॉटन के कपड़े में लपेट लेंगे, लगा देंगे और इसके बाद इसे हम कढ़ाई पे लगा देंगे। तो देखिए हमने कढ़ाई पे इसे डाल दिया है, कढ़ाई ढक दिया है और इसे 10 मिनट तक हम वापस से मीडियम फ्लेम आंच पे कुक करेंगे। 10 मिनट हो गए, परफेक्ट हमारा पुलाव बनके रेडी हो गया है। 100 परसेंट पुलाव खिली खिली से बनके रेडी हो गए हैं। अब इसके साथ खाने वाले रायता बनाना है तो हमने खीरा को कट कर लिया, प्याज को कट कर लिया और टमाटर को भी कट कर लिया। अब इसमें हम दही को ऐड कर दिए और हमने इसमें भुजा हुआ जीरा का पाउडर, नमक सभी को ऐड करने के बाद ये रायता हमारा बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। अब हम खिली खिली सी अपनी पुलाव निकालेंगे। बिल्कुल देखिए खिला खिला सा एक एक दाना फ्रेश, बिल्कुल इसके गंध से तो पूरे घर में बहुत अच्छा सा सुगंध फैल जाएगा और काफी टेस्टी सा हमारा पुलाव रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा।